हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों अगर आपके free fire में daily update का प्रॉब्लम आ रहा होगा तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लीजिएगा। ये अधिकतर Samsung के मोबाइल में आता है क्योंकि एक्सपेंशन पैक का प्रॉब्लम भी उसी में आता है। तो हम लोग का जो अपडेट वाला जितना भी फाइल रहता है, जैसे पंद्रह एम बी सोलह एम बी का जो अपडेट आया रहता है वो डेली के डेली Samsung के मोबाइल में डिलीट हो जाता है। जैसे कि एक्सपेंशन पैक डिलीट होता है, अगर आप एक्सपेंशन पैक रखे रहेंगे तो डेली वो भी डिलीट हो जाएगा। तो ऐसे ही हम लोग का जो फाइल डाउनलोड किए रहते हैं वो डिलीट हो जाता है, जिसके कारण से daily update के लिए मांगता है। तो मैं एक्सपेंशन पैक के लिए वीडियो बनाया हुआ था, वो 100% वर्किंग है यार। तो उसी वीडियो को मैं इसमें इंक्लूड किया हुआ हूँ और इसको आपको पूरा देख लेना है। इस वीडियो में भले ही बोला हुआ हूँ कि एक्सपेंशन पैक, लेकिन आपका प्रॉब्लम जो daily update वाला है वो भी सॉल्व होगा, एक्सपेंशन पैक वाला है वो भी सॉल्व होगा। तो बस आपको वीडियो को पूरा देखना है और जो मैं ऑप्शन बताया हुआ हूँ उसको आपको सेटिंग से ढूंढ करके आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद आपके में कभी भी अपडेट का प्रॉब्लम नहीं आएगा। और मेरे वीडियो के अलावा आपको कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो ही जाएगा। मैं वीडियो और भी देखा हूँ यूट्यूब में, लेकिन उन लोग अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किए हैं। मैं बहुत सारा Samsung मोबाइल के स्क्रीनशॉट के जरिए इसको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो बस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लीजिए। और गाइज आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकॉन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आप सभी को पहले ही बता चुका हूँ कि स्क्रीनशॉट्स के जरिए आप सभी को समझाऊंगा, लेकिन इससे हंड्रेड परसेंट आपका problem solve हो जाएगा। तो अभी जो आप वीडियो देख पा रहे हैं ये पहले बनाया हुआ वीडियो है, इसमें Samsung का स्क्रीनशॉट ही है और इसमें आप देख पा रहे होंगे नोटिफिकेशन आया हुआ है अननेसेसरी डाटा डिलीटेड, जिसमें 600 एमबी क्लियर किया गया है और इसी में हम लोग का एक्सपेंशन पैक डिलीट हुआ है। तो ऐसा नोटिफिकेशन अगर आपको भी देखने के लिए मिलता है तो फिर आप उस नोटिफिकेशन पे क्लिक करके भी उस सेटिंग पे जा सकते हैं जो मैं आगे बताने वाला हूँ। और अगर आपके में ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो आपको सबसे पहले अपने Samsung मोबाइल की सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जब चले जाएंगे उसके बाद सेटिंग के अंदर आपको डिवाइस केयर का एक ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके मोबाइल में डिवाइस केयर का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो ये और भी कई नामों से आता है, मैं आपको और भी इमेजेस दिखाता हूँ। अगर आपके में डिवाइस केयर नहीं है तो आप डिवाइस मेंटेनेंस भी देख सकते हैं। डिवाइस मेंटेनेंस नाम से भी आता है, सेम ही फंक्शन है दोनों का। और डिवाइस मेंटेनेंस भी अगर आपके में नहीं मिलता है तो अपडेट के बाद कुछ मोबाइल में बैटरी एंड डिवाइस केयर नाम से भी ये आता है। सब सेम ही है, आपको इसी में जाना है, ठीक है। Device care, battery and device care, जो भी ऑप्शन आपको मिले इन्हीं में आपको जाना है। और अगर आपके सेटिंग में ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है आपको तो Samsung की मोबाइल में सेटिंग के अंदर एक सर्च का भी ऑप्शन रहता है। तो आप सर्च के ऑप्शन में device care, device maintenance, battery and device care ऐसा सर्च भी कर सकते हैं, तब आपको ऑप्शन मिल जाएगा। और जैसे ही आपको मिलता है आपको सीधे उस ऑप्शन के अंदर जाना है। डिवाइस केयर के अंदर आने के बाद नीचे में आपको एक स्टोरेज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपका ये ऑप्शन भी हो सकता है। तो इसके अंदर आपको जाना है और इसके अंदर आपको ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा ढूंढना है, वो मिल जाएगा तो उसको आपको ऑफ कर देना है।
अगर स्टोरेज के अंदर आपको ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा नहीं मिल रहा है तो आपको राइट हैंड साइड में स्टोरेज में ही, मतलब डिवाइस केयर के अंदर आएंगे जैसे ही, उसके बाद राइट हैंड साइड ऊपर में थ्री डॉट दिखाई देगा, उसको आपको एक बार क्लिक कर लेना है। उसको जब आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको स्टोरेज बूस्टर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो स्टोरेज बूस्टर को आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा मिल जाएगा। तो किसी किसी डिवाइस में डायरेक्ट स्टोरेज के अंदर मिल जाता है ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा, तो किसी किसी के मोबाइल में थ्री डॉट के अंदर रहता है ये ऑप्शन। तो अगर आपके में ऑप्शन नहीं मिल पा रहा है तो आपको डिवाइस केयर के अंदर आकर के राइट हैंड साइड में थ्री डॉट पे क्लिक करना है ऊपर वाले, और उसमें से आपको स्टोरेज बूस्टर में जाना है, उसके अंदर ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो बस दोस्तों आपका प्रॉब्लम बस इतना ही था, यही ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा नहीं मिल रहा था और ये मिलते ही अगर आप ऑफ कर दिए उसके बाद आपका एक्सपेंशन पे कभी डिलीट नहीं होगा। बस इतना ही प्रॉब्लम था और यही इस वीडियो में बताना था मुझे। सो I hope guys video आप सभी को अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और बेल आइकॉन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। Thank you.